अरब सागर में सोमालिया के तट के पास एक और जहाज हाईजैक कर लिया गया है। इस पर 15 भारतीय क्रू मेंबर्स भी सवार हैं। मामला 4 जनवरी का है, लेकिन इसकी जानकारी आज ही सामने आई है। लाइबेरिया के फ्लैग वाले इस जहाज का नाम लीला नोर्फोर्क है। भारतीय नौसेना ने बताया कि जहाज ने ब्रिटेन के मैरीटाइम ट्रेड ऑपरेशंस यानी UKMTO पोर्टल पर एक संदेश भेजा था। इसमें कहा गया था कि 4 जनवरी की शाम को करीब 5 से 6 लोग हथियारों के साथ जहाज पर उतरे और उस पर कब्जा कर लिया। नेवी ने कहा, हम मामले पर नजर बनाए हुए हैं। मर्चेंट वेसल की सुरक्षा के लिए नेवी ने INS चेन्नई को जहाज की तरफ रवाना किया है। मरीन ट्रैफिक के मुताबिक जहाज ब्राजील के पोर्ट पोर्टो डू एकू से बहरीन के खलीफा बिन सलमान पोर्ट जा रहा था। ये 11 जनवरी को लोकेशन पर पहुंचने वाला था। इंडियन नेवी ने कहा, हाईजैक की सूचना मिलते ही एक मैरीटाइम पेट्रोलिंग एयरक्राफ्ट P-81 को जहाज की तरफ रवाना किया गया था। एयरक्राफ्ट ने तड़के सुबह शिप की लोकेशन पर पहुंचकर क्रू मेंबर से संपर्क किया है। सभी सुरक्षित हैं। नेवल एयरक्राफ्ट लगातार INS चेन्नई की लोकेशन ट्रैक कर रहा है। वेसल फाइंडर के मुताबिक जहाज से आखिरी बार 30 दिसंबर को संपर्क किया गया था। जहाज को किसने हाईजैक करने की कोशिश की, इसकी जानकारी फिलहाल सामने नहीं आई है। अरब और लाल सागर में इन दिनों मर्चेंट वेसल पर हमले की घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही हैं। इससे पहले 14 दिसंबर को भी समुद्री लुटेरों ने माल्टा के एक जहाज को हाईजैक कर लिया था। इसके बाद नौसेना ने अपना एक युद्धपोत अदन की खाड़ी में हाईजैक हुए जहाज एमवी रुएन की मदद के लिए भेजा था। जहाज को छह लोगों ने अगवा किया हुआ था। भारतीय नौसेना ने माल्टा के जहाज से एक नाविक को रेस्क्यू किया था। यह नाविक गंभीर रूप से जख्मी था। इसका इलाज शिप पर मुमकिन नहीं था, लिहाजन उसे ओमान भेजा गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक हाईजैक हुआ जहाज कोरिया से तुर्की की तरफ जा रहा था, तभी सोमालिया में समुद्री लुटेरों ने उस पर हमला कर दिया। सोमालिया वो मुल्क है जिसके समुद्र में मछलियां बड़ी तादाद में मौजूद हैं। 1990 तक इसकी अर्थव्यवस्था मछलियों पर ही टिकी हुई थी। तब यहाँ समुद्री लुटेरों का कोई डर नहीं था। अधिकतर लोग मछलियों का व्यापार करते थे। फिर यहाँ सिविल वॉर शुरू हो गई। सरकार और नौसेना नहीं रही। इसका फायदा विदेशी कंपनियों ने उठाया। सोमालिया के लोग छोटी नावों में मछलियां पकड़ते थे। उनके सामने विदेशी कंपनियों के बड़े बड़े ट्रॉलर आकर खड़े हो गए। लोगों का रोजगार छीनने लगा। इससे परेशान होकर 1990 के बाद इस देश के लोगों ने हथियार उठा लिए और समुद्री लुटेरे बन गए। समुद्री मालवाहक जहाजों का एक बड़ा जखीरा सोमालिया कोस्ट के पास से होकर गुजरता था। मछुआरे लुटेरे बने और इन लोगों ने जहाज़ों को निशाना बनाना शुरू कर दिया। जहाज छोड़ने के बदले वह फिरौती लेने लगे। साल 2005 तक यह धंधा इतना बड़ा हो गया कि एक पायरेट स्टॉक एक्सचेंज बना दिया गया, यानी लुटेरे के अभियानों को फंड करने के लिए लोग उसमें इन्वेस्ट करने लगे। बदले में लोगों को लूटी हुई रकम का एक बड़ा हिस्सा मिलता था।
हाईजैक हुए जहाज को लेकर जो भी अपडेट आता है शब्द सांची आप तक पहुंचाने की कोशिश करेगा। तब तक आप हमारे दूसरे वीडियोस को भी देखते रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।